महाराष्ट्र की सियासत में एक बार फिर बड़ी हलचल देखने को मिली है, जहां महाराष्ट्र की राजनीति के चाणक्य माने जाने वाले NCP प्रमुख SharadPawar को उनकी पार्टी के विधायकों से बड़ा झटका लगा है। रविवार को SharadPawar के भतीजे AjitPawar समेत पार्टी के 9 विधायक एकनाथशिंदे और BJP गठबंधन वाली सरकार में शामिल हो गए। AjitPawar को SharadPawar से बगावत करने के बदले में राज्य का डिप्टी CM बनाया गया है, जबकि अन्य 8 विधायकों में एकनाथशिंदे वाली सरकार में मंत्री पद की शपथ ली है। AjitPawar का कहना है कि NCP के कम से कम 40 विधायकों का समर्थन उन्हें हासिल है, जिसके कारण बहुत जल्द वो NCP पर भी अपना दावा ठोक सकते हैं। इसके जवाब में NCP के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल का कहना है कि उन्होंने शिंदे सरकार में शामिल होने वाले सभी विधायकों को अयोग्य करार देने के लिए विधानसभा स्पीकर को पत्र लिखा है। साथ ही दल बदल कानून के तहत इन विधायकों पर कार्रवाई करने के लिए उनकी तरफ से चुनाव आयोग को भी एक मेल भेजा गया है। वहीं रविवार को महाराष्ट्र की सियासत में बड़ी उठापटक के बाद उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना में महाराष्ट्र की राजनीति को लेकर बड़ा दावा किया है कि मौजूदा मुख्यमंत्री एकनाथशिंदे को CM पद से हटाने के लिए BJP ने AjitPawar से हाथ मिलाया है। सामना में लिखे लेख में दावा किया गया है कि बहुत जल्द AjitPawar एकनाथशिंदे की जगह लेंगे। सामना में उद्धव ठाकरे वाली शिवसेना ने दावा किया है कि AjitPawar केवल डिप्टी CM बनने के लिए 8 विधायकों के साथ सरकार में शामिल नहीं हुए हैं, उन्हें महाराष्ट्र की CM पद की कुर्सी दिखाई दे रही है। जल्द ही एकनाथशिंदे और उनके साथ बागी विधायकों को अयोग्य करार दिया जाएगा और AjitPawar की ताजपोशी होगी। शिवसेना के सामना पत्र में यह भी लिखा गया है कि महाराष्ट्र की राजनीति में जो भी घट रहा है लोगों को वो पसंद नहीं आ रहा है। महाराष्ट्र में ऐसी राजनीतिक परंपरा नहीं रही है, लोग कभी इसका समर्थन नहीं करेंगे। शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के सदस्य और राज्यसभा सांसद SanjayRaut ने कहा कि भाजपा पूरे देश में जिस तरह की राजनीति करने वाली है वो कर ले। पहले इन्होंने शिवसेना को तोड़ा और कल NCP को तोड़ दिया, लेकिन इससे भाजपा को कोई फायदा नहीं पहुंचने वाला है। महाराष्ट्र के लोग गुस्से में हैं और हम लड़ने के लिए तैयार हैं।
ये तो होने वाला ही था कभी ना कभी। भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में जिस प्रकार की राजनीति करना चाहती है, दबाव की राजनीति, दहशत की राजनीति, केंद्रीय जांच एजेंसी का मिसयूज करके जो करना चाहते हो कर ले। शिवसेना को तोड़ दिया है, NCP को कल तोड़ दिया है, कुछ लोग बोल रहे थे कांग्रेस को भी तोड़ने वाले हैं। महाराष्ट्र देश में तो बहुत जगह पर तोड़ दिया, लेकिन उससे BJP को कोई फायदा नहीं होगा। लोग गुस्से में हैं महाराष्ट्र के, और हम लड़ने के लिए तैयार हैं। हमारे चले गए या NCP के चले गए, NCP के चले गए इसलिए हम खुश नहीं, और शिवसेना टूट गई इसलिए NCP खुश नहीं है। हम सब मिलकर लड़ने वाले हैं। महाराष्ट्र में आश्चर्य है कि 2 दिन पहले मुख्यमंत्री, अब प्रधानमंत्री जी भोपाल की अपनी सभा में NCP के ऊपर भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा आरोप करते हैं।
और जिनके ऊपर भ्रष्टाचार के दाग है वो सभी को आप दूसरे दिन शपथ देते हो राजभवन में, ये कौन सी राजनीति है? आप लोगों को मूर्ख मत बनाइए और लोग मूर्ख नहीं बनेंगे, जनता मूर्ख नहीं बनेगी। जिसने जिसने भी शपथ ली है सबके ऊपर दाग है। और भारतीय जनता पार्टी तो उनके खिलाफ बहुत बड़ा एक मूवमेंट आंदोलन चला रही थी, ये भ्रष्टाचार उनको जेल में जाना चाहिए। आप देखिए देवेंद्र जी का भाषण, AjitPawar जेल में चक्की पीसेंगे, छगन भुजबल चक्की पीसेंगे। अब चक्की कौन पीस रहा है? ये देश की राजनीति से और लोकतंत्र से खिलवाड़ हो रहा है। महाराष्ट्र की जनता हमारे साथ है और साथ रहेगी। जनता साथ है, जनता हमको साथ देने वाली है। मैं तो ये कहा ना कि ये महाराष्ट्र में परंपरा कभी नहीं रही इस प्रकार की। महाराष्ट्र के संस्कृति परंपरा राजनीतिक हो या सामाजिक हो कभी रही नहीं। लेकिन आज मैं कैमरे के सामने बोल रहा हूं, महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बदलने जा रहा है। महाराष्ट्र को नया मुख्यमंत्री मिलेगा। एकनाथशिंदे को हटाया जा रहा है। जो चल रहा है एक केस डिस्क्वालिफिकेशन का, उसमें एकनाथशिंदे के साथ 16 जो विधायक है वो डिस्क्वालीफाई होने जा रहे हैं। इसलिए ये AjitPawar जी को भागम भाग में अपने पार्टी में लिया है और AjitPawar मुख्यमंत्री बनने जा रहे
लेकिन इन सब के बीच आपको नहीं लगता कि महाराष्ट्र में जो आयाराम गयाराम का पॉलिटिक्स चल रहा है, ये आने वाले दिनों में भी चलता ही रहेगा?
हैं। चला है नहीं, ये मोदी जी की, ये मोदी और शाह जी की देन है।
इसका मतलब ये है।
ये इस देश की राजनीति को हम उनसे उम्मीद कर रहे थे नैतिकता की, एक अच्छी राजनीति की। जब सत्ता पे आए कांग्रेस इसलिए तो हार गई और उनको वोट मिला, लेकिन आप तो कांग्रेस से भी बेहतर काम कर रहे हो, बेहतर काम कर रहे हो। तो ये आयाम गयाराम की नई राजनीति शुरू की है, लेकिन जनता सबक सिखाएगी।
आपको बता दें कि सामना के संपादकीय लेख में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री DevendraFadanvis पर भी निशाना साधा गया है, जिसमें लिखा है कि देवेंद्र फडणवीस ने कहा था कि वो कभी NCP से हाथ नहीं मिलाएंगे, लेकिन रविवार को जब AjitPawar डिप्टी सीएम पद की शपथ ले रहे थे तभी भाजपा का असली चेहरा सभी के सामने आ गया। फिलहाल अब देखने वाली बात होगी कि महाराष्ट्र की राजनीति में शुरू हुई ये उठापटक किस ओर करवट लेती है, क्योंकि 2024 के लोकसभा चुनाव में बहुत कम वक्त बचा है। ऐसे में पीएम मोदी को हराने के लिए पूरा विपक्ष इन दिनों एकजुट होने का दावा कर रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की ओर से एक के बाद एक कई झटके विपक्षी एकता को दिए जा रहे हैं। हालांकि NCP प्रमुख SharadPawar का अभी भी कहना है कि उन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हो चुका है और उन्होंने अकेले दम पर पार्टी को खड़ा किया है। आगे भी वो हिम्मत नहीं हारेंगे और जल्द ही पार्टी को मजबूत करने का काम करेंगे। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।